हाई फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डिजिटल क्लास में बिजली विभाग के तरफ से बड़े भरती आये फ्रेंड्स 2019 के लिए जो कि असिस्टेंट इंजिनियर एनी एई की भरती है ये और जो कुल पद है वो है 335 जहां फ्रेंड्स बहुत ही बढ़ती आई है कहां से आई है तो फ्रेंड्स बहुत ही बड़े भरती है आप लोग अगर इलिजेबल है तो जोर भरिए चलिए फ्रेंड्स वीडियो को आगे बढ़ते हैं शुरू करते हैं वीडियो को लास्ट तक पुरा देखिए बहुत ही अच्छी विकंसी बड़े है और जो वीडियो को लास्ट तक पुरा देखिए और वीडियो अच्छा लगी तो लाइक बटम को ज़रूर प्रेस कीजिए दोस्तों को सेर भी कीजिए और फ्रेंड्स चैनल पे नएए तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में दबाईए बेल आइकन ताकि हमारी कोई व पीडियेफ डाउनलोड है नोटिफिक्शन जो है नंबर एम पीपी दोसर उनीस पैतीन ये पचीस थारीक को ही रिलिज हुआ है लेकिन यहां देखिए कॉमेंसमेंट ऑफ ओनलाइन एप्लिक्शन जो है वो सात मार्च से शुरू है इन पर्सों से ही शुरू हो चुका है औ अपरेल तक लंबा टाइम है फ्रेंट्स आप अराम से भरिए और जो लास्ट डेट फॉर रिसीबिंग प्रिंटेड ओनलाइन रेइस्टेशन फॉर्म एंड रिलिबांट डोकुमेंट्स थ्रू पोस्ट आप जो भी ओनलाइन फॉर्म भरिएगा उसको निकालके साथ में पोस्ट करना है आपको सुल्य अपरेल तक ठीक है याद रखी ओनलाइन एप्लेक्शन करने के बाद उसका हार्ट को भी प्रिंट आउट निकालके आपको सुल्य अपरेल तक लाश्ट तक भेजना है ठीक है फ्रेंट्स याद रखी आप लोग कन्फीज मत होईएगा लेकि यह कोई भी ओल ओबर इंडिया के लोग भर सकते हैं क्योंकि यह गेट 2019 के स्कोर के थुरू इसका जो है बहाली होगा जिहां फ्रेंड्स यह मैं सोची गया कि सिर्फ यह वेश्ट बंगॉल के लिए है ठीक है फ्रेंड्स यह जो है ओल इंडिया जोब है मैं अधितर ऐसी फ्रेंड्स तो देखींगा आप कोई-उसाрист पोश्ट है सबसे पाहला है एशेटेंट इंजनियरक्टिकल क्लेड्ड में जो किये वूइएंशेटेंट इंजनियर स्भील में इसिस्टेंट इंजनियर में मेकनिकल में और और इंजिनियर आई टी एंड कम्पूटर में इन्फरमेशन टेक्नोटर में यह चार टेड में पद निकला है चलिए आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं आपको क्या क्या है इसका दिया एक कंपनी का पुरा दिया एक डेटा उसका ज़रुरत नहीं है जो आपको ज़रुरत में बता रहा हूं पटाफट क्योंकि आपको जो काम की जानकारी भी बताऊंगा चलिए आप चलते हैं डिटेल और पोस्ट क्या क्या है मिनिमम जो है एसेंसिल क्या है वेकेंसी कितनी है उसका सेलरी कितनी है और एज कितना है सब दोस्तों बात करेंगे तो चलिए सबसे पहले तो चलिए है और इसमें जो है चलिए हो है दो सो च्यालिस ठीक है और इसमें जो है गिया है वह आपको बी या बी टेक या बीश्ची इंगिरिंग्री होना चाहिए इंक्लूडिंग कांडिडेट्स् قोष् どुट एंजीनिक इंट्री जो लिटर इंट्री की में वह भर सकते हैं इलेक्ट्रिकल इस एक्ट्रिकल iras बेसी ओनर्स इन फिजिक्स विफ थ्री एर्स बीटेक इन इलेक्ट्रिकल इंजिनिंग फ्रॉम एनी इस्टूट या पूड़ बाइ ए इस्टी या आई टीस ठीक है फ्रेंट्स और इसका सेलरी है वह आपको पंद्रे हजाज़ज़ज़ से लेके उन्चालीस हर एक सो तक इस एक सो और टीन है और जो इसमें जो है क्वालिफिक्षान फ्रेंट्स बीई बीटेक या बीएस्टी इंजिनिंग डिग्री इंकूलूडिंग कंडिडेट्स हूं हैब जोई दा कोर्स थूर लेटर इंट्री ईंटीी जो लेट्री किये हैं सिवील इंजिनिंग में वह भ़स सकते हैं और जो भी बिटेक वगर किये तो भरी सकते हैं और जो construction engineering from any institute approved by AICT से approved अपका होना चीज़ दिगरी और इसमें जो salary friends सेम है 5600 लेकि 49100 और grade पे है 400 ठीक है friends अब next next में है post no.3 क्योंकि असिस्टन इंजिनियर mechanical के लिए इसमें जो है number of vacancy टोटल है वह सतर है और इसमें अगर आप लेटरल इंट्री किये है mechanical engineering में तो भी आप इसको apply कर सकते हैं और आपको जो डिगरी है AICT से approved होना चाहिए और जो इसका आपको मांद ही नहीं sorry इसका salary है रेमुनेशन वह आपको सेम है पंदरशी नहीं चेसों से उंचलते हैं और लास्ट जो है post no.4 वह assistant engineer information technology and computer इसमें जो है कुल जो post है वह 12 और जो unreserved के लिए 4 seat है SC के लिए 3 है HD के लिए 1 है OBC के लिए 1 है OBCB के लिए 2 है PWD के लिए 1 seat है और जो qualification friends वह B.E.B.T.E.C. Engineering होना चाहिए आपको ठीक है फ्रेंड्स information technology या computer science में ठीक है MC होना चाहिए या BCA honors वगर की है तो साथ में आपको तीन साल का जो है B.T.E.C. होना चाहिए ठीक है जो डिस्टेंस लेल्लिंग मोड डिली इगनाइज वाइ युदिस्टेंस से कॉर्स किया है क्या मैं अप्लाई कर सकता है यहां पर साफ साफ है आप अप्लाई कर सकते हैं लेकिन सर्थ है कि आप जो है रिकोगनाईज होना चाहिए उनिशिटी यूजी से या यह ए ए ए ए सीटी इसे यह ए न आई ओए से तब भी आप अप्लाई कर सकते है ठीक है अगर इसके रिकार्डियों को भी दिखत हो तो मैं आप कमेंट कर सकते हैं मैं उसको जाब देने का कौशिस करूंगा ठीक है अब देखते हैं अधर फिसलिटी क्या के मिलेगा आपको अपको जो बेसिक पे और गिट पे है उत मिलेगा ही पलेटे साथ में आपको डी मिलेगा ही अचरे मिलेगा अपको अपको सब कुछ आपको मिलेगा और यहां पर बहुत सारे कंडिसन्स हैं तो इसे आप पढ़ लिएगा क्योंकि हांद की आप चल बात करते हैं एज चाहिए और जो maximum age है वो 27, 27 सल हो जाए, 18 साल से 17 सल के बीच में है, तो आप apply कर सकते हैं, और जो date का गन्ना होगा, calculation होगा, वो एक-एक 18 से होगा, ठीक है friends, और जो भी OBC A, OBC B, या SCHT वेकर हैं, उसको जो है, OBC के लिए आपको 3 साल का छूट मिलेगा, और जो SCHT के लिए उसको 5 साल का छूट मिलेगा, और जो PWD है, persons with disabilities, उसको जो है, 10 साल का छूट मिलेगा, age limit में, ठीक है friends, आप बात कर लाते हैं, SCHT, OBC का, जो West Bengal से बिलोंग करते हैं, ठीक है friends, त करते हैं, processing and examination fees, ठीक है friends, नमबर पहला जो है, assistant engineer electrical के लिए आपको class 1 है technical, यह आपको जो है, application fees 400 रुपी है, लगबख सभी के 400 रुपी है, ठीक है friends, assistant engineer civil, mechanical और information technology and computer, सभी के लिए यहाँ पर 400 रुपी है, application fee, इसको जमा कैसे करना है, के लिए हम देख लेते हैं, इसको जो फ जाके जब आप online apply किजिएगा, तो वहां से print निकाल के जो आएगा चलान, उसको जमा करना है, फिर आपको उसको upload कर देना है, ठीक है friends, और जो है इसको चलान के तुरूप, आपको United Bank में ही जाके जमा करना होगा, ठीक है, और यह जो print date है, आपको पता ही है, 7 मार्स से online ठीक है friends, इनि चलान के लाबा कोई भी जो है mode applicable नहीं होगा, इसको आप तो ध्यान रखेएगा, ठीक है, और अगर एक बार आपको payment हो जाता है, तो फिर refunded नहीं होगा, ठीक है, आपको, हम देखते है, जो है, आपको, सबको मिलेगा ही, तो मिने बता दिया पहले, और यहा और definition of the person with disabilities, उसका certificate होने चाहिए आपको medical board से, ठीक है friends, और जो mode of selection, उसका process होगा, क्या होगा, the graduate engineers from the relevant disciplines, willing for taking of a career with WBACD CL are required to appear in gate 19, जो graduate engineer है, BTEC किये हुए, MC किये हुए हैं, और जो इस विभाग में काम करना चाहते हैं, तो friends उसको जो है, gate 19 का exam होगा, उसमें appear करके pass करना पड़ेगा, तब भी इसमें apply कर सकते हैं, जो कि यह चार post आया है, assistant engineer का electrical, civil, mechanical, or information technology computer में, candidates, candidates who have to essentially qualify in gate 19 examination, additional candidates will have to appear for personal interview, तो वही जो है, personal interview में, आप सामिल हो सकते हैं, जो 18 में pass किये हैं, पहले तो उसको जो है, इसमें apply करने का मोगा नहीं मिलेगा, आपको 19 में द्वारा pass करना पड़ेगा, अप में आप दिखा गया weightage, कितना कितना आपको लाना चाहिए, जो उसका parameter है, गेट 19 का जो score है फ्रेंट्स वो सो नमबर का होगा उसमें आपको 80% लाना अनिवार है और जो personal interview है वो 25 marks का है इसमें आपको 20% लाना अनिवार है यह टोडल जो है 125 marks का exam है आपका और उसमें 100% marks लाना अनिवार है फ्रेंट्स यह रहा में में आपको जानकारी update जो मैंने आप को दे दिया ठीक है फ्रेंट्स अगर फिर भी आपको कोई दिकत होता है तो हमें आप कोमेंट में कोमेंट कर सकते हैं मैं उसका जवाब देने का कोशिस करूंगा ठीक है फ्रेंट्स उम्मित करता हूं कि आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी और फ्रेंट्स अगर जो भी आप किजिए गार उसका हाउट को पर निकाल के आपको 16 एप्रिल तक आपको भेज देना है आपको वहाँ पता दिया आउपर में और जो फ्रेंड्स जो परसनल इंटर्वी को जो रेट है वो जिवन 19 में कनफर्म है ठीक है फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेस्ट प्रेंड नेस्ट एक साथ थेंस पर वाचिंग जो आपको जो वाचीन